डिये सस्क्राइबर तो कैसे हैं आप लोग फ्रेंड आज हम बात करने वाले फ्रेंड बिहार लगो दो में यूजनाव को ले करेंगे जो फ्रेंड बड़ी अपडेट निकल के आया हुआ है आज हम इसी के बारें बात करने वाले क्या इसका अपडेट है फ्रेंड मैं आप सभी को आर्थिक स्थिति के लिए जो सहता होता है वो सरकार देता है ठीक है इसमें क्या होता है कि आपको सरकार मिनिमम आपको 10 लाग तक का लोन सरकार देता है जिसमें क्या होता है आपका 50% माफ होता है और 50% ही आपको रिटन करना होता है तो आज में इसी के बारें बात करने वालों कबसे इसका 24-25 के लिए कबसे इसका आभेदन इस्टार्ट होने वाला है तो finally update निकल क्या चुका है कबसे आप लोग आभेदन कर पाएंगे 10 लाग के लिए और किस तरह से आभेदन करेंगे कौन-कौन इर्जविल्टी है क्या-क्या इसमें documents और क्या-क्या आपको जोगी जरूरी दस्ताविज आपको जोगी रखना है साथ में आभेदन करने के लिए और कौन-कौन अप्लाइक कर सकते हैं तो यह सभी चीज़को मैं बताने वाला हूँ वीडियो को लास तक जरूर देखेंगे तो finally officially update निकल के आ चुका है apply करने का date भी जारी हो चुका है तो कब तक आप कब से apply करेंगे तो यह सको जानने के लिए आपको वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखना है सबसे पहले मैं बता दो आप सभी जितनी ऐसे candidate हैं जो लेडी 10 लाग के लिए लाब ले शुके हैं तो आप सभी को अच्छे स नहीं होता है तो इस तरह से फिरन इसमें lottery based पे selection किया जाता है तो आप सभी को पता है कि इसमें जो कि पर्थम की आपको जो कि 3 लाग चार लाग इस तरह से जो कि देना परता है तो इसको अप्लाइक करने के लिए जो फिरन इसमें document चाहिए होता है बहुत सारे से document जादा इसमें कुछ नहीं होता है आपका bank account होना चीह है आपका पास जो कि आप एक qualification होना चीह जैसे metric inter pass out है या फिर आपका bank account जो है फिर फिर वो कम से कम आपका current account होना चीह है आप एक चीज याद आखेंगे अगर आप saving account यूज करते है तो आपका पैसा आपका payment कभी नहीं आएगा नहीं कभी लिस्ट में नाम आएगा तो इसलिए आपको ऐसा गलती नहीं करना है आपको saving account को use करना ही नहीं कभी भी इसके लिए अगर आप 10 लाग का लाब लेना चाहते है इसमें फिर दस लाग में होता है क्या है कि आपको business के लिए सरकार आप किसी भी तरह का बहुत सारे ऐसे business है जो कपरा का हो गया mail का हो गया ये किसी भी sector में आप उध्यों करना चाहते है त उसके लिए सरकार आपको 10 लाग रुपए लोन देता है जिसमें से 5 लाग आपका माफ हो जाता है और 5 लाग रुपए आपको जोई की 1% ब्याज के साथ देना परता है mail candidate को अगर वहीं पे अगर आप female candidate के नाम पे लेते था आपको 1% भी ब्याज नहीं देना है simply strip आपका 50% माफ होगा और 50% आपको रिटन करना है और या फिर SST candidate आते है उसके लिए भी सेम प्रोसेस है आप किसी भी केटिगरी से आते है तो 1% ब्याज आपको रिटन करना नहीं है मतलब female candidate को और male candidate को 1% के साथ रिटन करना हो जो इस तरह से इसमें होता है selection process देख सकते हैं आपके पास pen card होना चाहिए, current account होना चाहिए, अधार card आपका mobile number link होना चाहिए, कोई भी qualification होना चाहिए, आपके पास निवास परमान पत्र होना चाहिए, जाती परमान पत्र होना चाहिए तो ये सारे दस्ताविज आप आप देख सकते हैं इस तरह से जो कि संगेटेर परमान पत्र आधार card, pen card, photo, hashtakshar, आपका bank statement जो होता है या पर रद किया गया checkbook आपका होना चाहिए, तो इस तरह से आपका ये सारा document जो कि जाती परमान महिला की माता-पिता के नाम से होना चाहिए, intermediate आपका जो कि या metric pass out आपके पास होना चाहिए, अस्थाई, निवास, परमान पत्र आपके पास होना बहुत जरूरी तभी जाकर कि आप जो कि apply कर सकते हैं, तो इसका फ्रेंट देखेंगे, finally जो update निकल के फ्रेंट आया, यहाँ पर देख सकते हैं, कल के date में यह आपका आवेदन शुरुक कर दिया जाएगा, और जो आवेदन जो है फ्रेंट, आवेदन पोर्टल 1 जुलाई से ले करके 31 जुलाई 24 तक आपका खुला रहेगा, यानि कि आपको एक मैना का समय दिया गया apply करने के लिए, जो मैंने आपको पहली बताया, ति आपका कब से क अब तक apply कर सकते हैं, क्या-क्या documents है, और कितना आपको subsidy मिलता है बिजनस के लिए, कितना माफ होता है, वो सारा चीज़ यहाँ पी मैंने आपको बता दिया, तो इस तरह से फ्रेंट देख सकते हैं, जितनी फ्रेंट candidate बिहार उधमी योजना के लिए वेट कर रहे हैं, दस क्लोन के लिए अगर वेट कर रहे हैं, आप लोग 1 जुलाई से apply कर सकते हैं, और 31 जुलाई तक आप last date रहेगा, इसका form भरने का, जो selection process होता है, इसमें काफी top level का होता है, क्योंकि lottery base पे होता है, तो आपको ये चीज़ फ्रेंट गलती नहीं करना है, क्योंकि पहले इसमें जो जब first time इसमें apply होता था, इसमें current account का ही option रहता था, लेकिन बाद में इसको saving account में भी update कर दियागे, आपको दोनों option दिया जाता है, लेकिन आप saving account को ना use करी तो ज्यादा better रहेगा, तब आपका कुछ हद तक chance रहेगा, ठीक है, और एक family से अगर आप चाहते हैं, आप आपको 4-5 candidate का apply करवाना होगा, तब उन में से किसी ना किसी एक का list में नाम आपका आएगा, तो ये friend मैं आपको कुछ officially update में बताता हूँ, जो कि आपको ये सब चीज notification में भी नहीं देखने के मिलेगा, ठीक है, तो I hope कि समझ ले होगे, मैं कहां से बात कर रहा हूँ, और क बहुत जल ओलाइन शुरू हो जाएगा, ठीक है, आपको paper सारा तयार रख लेना है, आप सिंपली ये website पर आएंगा, ओफिसली, यहाँ पर देख सकते हैं, इस सभी paper को documents वर्चे साब को current तक तयार करके रख लेना है, देख सकते हैं, आपको सारा paper को current तयार करके रखेंगा और यहाँ पर easily आप apply करेंगे, बांके फिरेन details के साथ मैं एक और वीडियो लेकर आऊँगा, और मैं apply करके बताऊँगा, आपको कैसे apply करना है, फिलाल आप 1 जुलाई तक वेट करें, देख सकते हैं, एक जुलाई से आपका online जैसे ही start होता है, आपके लिए वीडियो लेक जैकि नपकी तर वेको ये एक बनीटा आपको कोते हैं, एक प्र Regel वेविडिएником करेंगे जाए।